कुछ महीने पहले karnataka से भारत जोड़ो यात्रा निकली थी और आपने, karnataka के सब लोगों ने, युवाओं ने, बुजुर्गों ने, माताओं बहनों ने इस यात्रा का पूरा पूरा का पूरा समर्थन किया। आपने अपनी पूरी शक्ति इस यात्रा में डाली और यात्रा को आपने सफल बनाया। मैं दिल से आप सबका इसके लिए धन्यवाद करना चाहता हूं। यात्रा ने पूरे देश में एक मैसेज दिया कि ये देश सबका है, दो तीन चुने हुए लोगों का नहीं है, अदानी जी का नहीं है। ये देश किसानों का, मजदूरों का, गरीबों का, युवाओं का देश है। और आपने देखा होगा कि यात्रा में कोई बड़ा सा रथ नहीं था, सब लोग एक साथ चले, नफरत नहीं थी, हिंसा नहीं थी, भाईचारा था, एक दूसरे की इज्जत थी। तो ये यात्रा ने देश को भाईचारे का मैसेज दिया और हर प्रदेश में जो रिस्पॉन्स हमें karnataka में मिला, वैसा ही रिस्पॉन्स हर प्रदेश में मिला। karnataka में, केरल में, महाराष्ट्र में, राजस्थान में, हरियाणा, दिल्ली, पंजाब, हिमाचल, जम्मू कश्मीर, हर प्रदेश के जनता ने कहा कि हम भारत जोड़ो यात्रा के साथ मिलना चाहते हैं, हम एक साथ मोहब्बत से रहना चाहते हैं, हम नफरत नहीं चाहते हैं। लाखों लोगों ने लाखों लोगों ने नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकानें खोली और यही हमारा हिंदुस्तान है। यात्रा में बहुत लोगों से बात हुई, karnataka में karnataka के युवाओं ने हमें दो तीन मैसेज दिए और मैं आज इस स्टेज से वो मैसेज दोहराना चाहता हूं। सबसे पहले युवाओं ने कहा कि इस प्रदेश में युवाओं को रोजगार नहीं मिल सकता, चाहे कोई भी डिग्री ले लो, किसी भी कॉलेज में पढ़ के निकल लो, karnataka की सरकार karnataka में युवाओं को रोजगार नहीं दे पा रही है। यह पहला मैसेज था और यह सिर्फ एक युवा ने नहीं कहा, यह karnataka के लाखों युवाओं ने हर रोज मैसेज दिया। दूसरा मैसेज सिर्फ युवाओं ने नहीं, सब लोगों ने कहा कि karnataka की सरकार देश में सबसे भ्रष्ट सरकार है, चालीस परसेंट की सरकार है और इस सरकार में अगर कुछ भी करवाना हो तो चालीस परसेंट कमीशन देना पड़ता है। आप ही ने मुझे बताया कि कॉन्ट्रैक्टर्स एसोसिएशन ने और स्कूल मैनेजमेंट एसोसिएशन ने हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिखी कि karnataka में चालीस परसेंट कमीशन लिया जा रहा है। हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री ने उनकी चिट्ठी का जवाब आज तक नहीं दिया है। आज तक कॉन्ट्रैक्टर्स एसोसिएशन और स्कूल मैनेजमेंट एसोसिएशन की चिट्ठी का जवाब हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री ने नहीं दिया। मैसूर सैंडल सोप कॉर्पोरेशन में करप्शन स्कैंडल होता है, एम एल ए के बेटे को पकड़ा जाता है, आठ करोड़ रुपए लिए, कोई कार्रवाई नहीं होती, सरकार उसकी रक्षा करती है। जॉब स्कैम हुआ, पी एस आई स्कैम हुआ, अस्सी लाख लाख रुपए का ब्राइब की रिश्वत, assistant professor job scam, assistant engineer job scam, list लगी हुई है।
सबसे भ्रष्ट सरकार, देश में सबसे भ्रष्ट सरकार karnataka की सरकार है। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये हजारों युवाओं ने karnataka की सड़कों पे भारत जोड़ो के समय, भारत जोड़ो यात्रा के समय मुझे बताया है। भ्रष्टाचार क्यों हो रहा है? क्योंकि पूरा का पूरा फायदा चुने हुए लोगों को, दो तीन लोगों को होता है। दिल्ली में पार्लियामेंट हाउस में मैंने अदानी जी के बारे में भाषण दिया कि हिंदुस्तान में सारे के सारे बिजनेस, सारी की सारी इंडस्ट्रीज उनके हवाले किए जा उनके हवाले की जा रही हैं, उनको दी जा रही हैं, चाहे वो एयरपोर्ट हो, पोर्ट्स हो, सड़कें हो, सारी की सारी चीजें अदानी जी को दी जा रही हैं। और यही यहां हो रहा है। चुने हुए लोगों को, जो bjp की सरकार के मित्र हैं, जिनका रिश्ता है, पूरा का पूरा फायदा उनको दिया जाता है। और इसके कारण प्रदेश में जबरदस्त भ्रष्टाचार बढ़ रहा है। मैंने कहा कि युवाओं ने मैसेज दिया था कि उनको रोजगार नहीं मिलता, तो आज कांग्रेस पार्टी ने उन सब युवाओं को जवाब दिया है। जवाब क्या दिया कि तीन हजार रुपए हर महीने हर ग्रेजुएट को दो साल के लिए कांग्रेस पार्टी देगी। पंद्रह सौ रुपए हर महीने डिप्लोमा होल्डर्स को दो साल के लिए देगी। क्योंकि हम आपकी कठिनाई समझते हैं, आपकी मुश्किल समझते हैं, हम जानते हैं कि bjp की सरकार आपको रोजगार नहीं दे पा रही है, आपको कष्ट हो रहा है, आपको मुश्किल हो रही है, इसलिए हमने ये आपके लिए कदम उठाया है। तीन हजार रुपए हर महीने ग्रेजुएट्स के लिए, पंद्रह सौ रुपए हर महीने डिप्लोमा होल्डर्स के लिए, दो साल के लिए। और हम वहां नहीं रुकेंगे, हम वहां नहीं रुकेंगे।
दस लाख युवाओं को कांग्रेस पार्टी की सरकार पांच साल के अंदर इस स्टेट में रोजगार दिखाते दिखा के देगी। और ढाई लाख जो सरकारी वैकेंसीज हैं उनको हम पूरा करके भर के karnataka के युवाओं को दिलवाएंगे। यात्रा में महिलाओं ने अपनी कठिनाइयों के कठिनाइयों के बारे में बोला। हमने पहले अनाउंस किया है कि दो हजार रुपए हर महीने हम महिलाओं की, karnataka की महिलाओं को गृह लक्ष्मी स्कीम में दिलवाएंगे और अन्नभाग्य स्कीम में दस केजी दस केजी चावल हर बी पी एल परिवार को कांग्रेस पार्टी दिलवाएगी। और गृह ज्योति स्कीम दो हज़ार यूनिट मुफ्त में बिजली कांग्रेस पार्टी देने वाली है। तो ये हमारे वायदे हैं। एक और बात उठी थी, यात्रा में उठी थी, जो वायदा सरकार ने किया है एस सी रिजर्वेशन को पंद्रह परसेंट से सत्रह परसेंट, S C S T reservation को तीन परसेंट से सात परसेंट जो बढ़ाने का वायदा है उसको एकदम सरकार को पूरा करना चाहिए। तो ये हमारा मैसेज है। हम एक साथ चुनाव लड़ेंगे, कांग्रेस के सब नेता एक साथ लड़ेंगे और ये जो चुनाव है ये कांग्रेस पार्टी स्वीप करके दिखाएगी। क्यों? क्योंकि bjp की सरकार चालीस परसेंट वाली सरकार है, कमीशन की सरकार है और karnataka की जनता इस सरकार को हटाना चाहती है, परे करना चाहती है और गरीबों की, कमजोरों की, आम आदमी, छोटे व्यापारियों की सरकार बनाना चाहती है। मैंने कहा है, karnataka के नेताओं से कहा है, karnataka के चुनाव में जहां भी मेरी जरूरत पड़ेगी, जिस डिस्ट्रिक्ट में आप चाहते हो मैं जाने को तैयार हूं। bjp को bjp को हम मिलके हराएंगे, भारी बहुमत से कांग्रेस पार्टी को यहां चुनाव जिताएंगे। आप सबका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।